हर किसी के जीवन के पिछले आठ माह इंसानों के लिए काफ़ी मुसीबत से सफ़र कर गए। आगे का भविष्य फिलहाल तो निश्चित नहीं है, लेकिन कोरोना संक्रमण ने पूरी देश और दुनिया को हिलाकर रख दिया है। संक्रमण का काफ़ी गहरा सर्वव्यापी प्रभाव दुनिया झेल रही है। इस महामारी असुर ने लोगों की श्रद्धा और आस्था पर भी चोट पहुंचाने की कोशिशों में कोई कसर नहीं छोड़ी है, मगर ये श्रद्धा और आस्था का मर्म है। कोरोना तुम आंख खोलकर देख लो, तेरे लाख कोशिशों के बावजूद जान चली जाए, उससे बेहतर माँ के भक्त उससे दूर न रह सके, ऐसा कई भक्तों का कहना है। इसलिए भक्तों के पैर अनायास ही अपनी माई के दर्शन के लिए उसके दर तक पहुंच जाते हैं। भले ही सामूहिक आरती का पठन न हुआ, भले ही मेला नहीं लगा, भले ही रावण नहीं जला, पर जुड़वा नगरी के सिद्ध क्षेत्र वाघा मंदिर में नवरात्रोत्सव के दरमियान सैकड़ों हजारों भाविकों ने इन माता रानी के दर्शन लिए। पूरे नौ दिनों तक यहाँ श्रद्धा और आस्था के बादल उमड़ते घुमड़ते रहे, श्रद्धालु आते जाते रहे, पूरे नियमों के बीच दर्शन कर लौटे। Paratwada के वाघा माता की महिमा बड़ी अपरंपार है। माई ने भी उसके दर पर पहुंचे हर भक्त को सुखद भविष्य का आशीर्वाद प्रदान किया। जल्द ही इंसान अपनी पुरानी जिंदगी में लौटेगा, इस बात की उम्मीद प्रबल हो चुकी है। कोरोना नामक राक्षस का अंत अब बेहद निकट दिखाई देने लगा है। ऐसे में इंसानों का पूर्ण रूप से जागरूक हो जाना बेहद जरूरी हो गया है, क्योंकि कोई भी आने वाली और जाने वाली स्थिति काफी तकलीफ और परेशानी देकर आती जाती है। इसलिए कुछ और दिन पूरे नियमों को पालन करने के साथ बिताना जरूरी है। vcn news network Paratwada एवं Vidarbha News Amravati के लिए पंकज साबू के साथ जयकुमार घिया की ये रिपोर्ट।